नमस्कार, मैं पूजा, आप देख रहे हैं Janhit Awaz. आज हमारे साथ हैं महेश मानव जी, जो कि OBC front of India के प्रेसिडेंट हैं। तो इन्होंने जो है 22-21 को जो प्रोग्राम रखा है, क्या कुछ है इन्हीं से जानेंगे। तो सर, क्या कुछ प्रोग्राम रखा है 22, 21 और 20 को आपने?
20 और 21 को हमारे दो मुद्दे हैं जो राष्ट्रीय स्तर के और राष्ट्रीय हित के मुद्दे हैं। ओबीसी की आबादी 52% है इंडिया के अंदर। ये कमीशन जो हमारे मंडल कमीशन काका कालेलकर आयोग बने हैं, जो संविधान के अनुसार बने हैं संवैधानिक शक्तियों से, उनमें बावन परसेंट आबादी ओबीसी की उन्नीस सौ इकतीस की जनगणना में थी और अब तो और बढ़ गई है। इसके लिए सरकार को देश की आधी से अधिक आबादी है उसके विकास के लिए जनगणना करना अति अनिवार्य है, क्योंकि देश की आधी से अधिक आबादी है जो पिछड़ी कही जाती है, जिसको अदर बैकवर्ड क्लास भी कहते हैं, इतनी बड़ी आबादी और उसके विकास की अगर कोई बात न हो तो एक बहुत बेमानी वाली बात है कि देश में आधी से अधिक आबादी वाले इस पूरे भारत में उनके विकास के लिए तभी कार्यक्रम बन सकते हैं जब उनकी जनगणना हो। और जनगणना इसीलिए अनिवार्य है कि बिना जनगणना के उनके लिए जो देश में बजट निर्धारित किया जाता है विकास के लिए, तो वो बजट उसी हिसाब से होना चाहिए, वो नहीं हो पा रहा है और बहुत थोड़ी सी मात्रा में बजट एलोकेट किया जाता है, जिससे इन वर्गों का बहुत बड़ा अहित हो रहा है। और इसलिए जनगणना अनिवार्य है और जनगणना सरकार को करानी चाहिए। इसके लिए हम पूरे देश में और घर घर तक जनजागरण अभियान चला रहे हैं और सरकार को जनगणना करानी ही होगी, अन्यथा सरकार इसके लिए दुष्परिणाम के लिए खुद जिम्मेवार होगी।
तो आप क्या ये कहना चाहते हैं कि सरकार जिस तरीके से बजट दिखाती है उन लोगों के लिए जो इस जाति में आते हैं या JATIGAT JANGANNA के अंतर्गत आते हैं, तो उनके जो लिए बजट होता है वो उसको वो प्रस्तुत करके तो दिखा देती है, लेकिन उनके लिए इस्तेमाल नहीं करती है, ऐसा कुछ कहना चाहते हैं?
नहीं, प्रस्तुत कर भी नहीं करती है, आबादी के आधार पर प्रस्तुति नहीं करती है। मुश्किल से जो आबादी है उसमें पाँच परसेंट के लगभग उनका बजट आता है। 95% जो उनको बजट मिलना चाहिए उनके विकास के लिए, वो बजट सरकार के द्वारा निर्धारित नहीं किया जाता है। और जब बजट उनके लिए निर्धारित नहीं किया जाएगा तो निश्चित रूप से उनके प्रति सरकार की द्वेष भावना परिलक्षित होती है कि गवर्नमेंट इनका भला नहीं चाहती है, उनको दबाए रखना चाहती है, जबकि संविधान में और इंसानियत, नैतिकता सब तरीके से इनके लिए बजट आबादी के आधार पर विकास के लिए निर्धारित होना चाहिए। क्योंकि जो पिछड़े होते हैं, जो पिछड़े होते हैं उनको तो और अधिक ध्यान देना चाहिए। परिवार में भी होता है कि जो कमज़ोर व्यक्ति होता है, परिवार में कमज़ोर मेंबर होता है, उस पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, इसलिए उनको बराबर आ जाए। तो देश के हमारे जितने भी शासक हैं या कहिए सरकार चलाने वाले लोग हैं, उनको आबादी के आधार पर, इनकी आबादी 52% है और अब तो और बढ़ गई है क्योंकि ये पिछड़े वर्ग के लोग हैं और इनकी आबादी जो इस तरह से परिवार नियोजन संबंधी जो अभियान चलाया जाता है वो नहीं समझ पाते हैं और गरीबी के कारण इनकी आबादी और ज़्यादा बढ़ती है, इसलिए इनके लिए जनगणना होना अनिवार्य है और नहीं तो देश और पिछड़ता चला जाएगा। और इसके लिए ये सरकारें जिम्मेवार हैं जो आज़ादी के बाद एक भी बार जनगणना नहीं करा रही हैं, जबकि यहाँ कुत्ता बिल्लियों की, जानवरों की, पेड़ पौधों की और किस किस की यहाँ पर जनगणना होती है। और जो वास्तव में मनुष्य हैं जिनकी बदौलत सरकार में बैठे हुए हैं और वो इनकी इतनी बड़ी आबादी के आधार पर इनको वोट भी देती है, तभी इनकी सरकारें बनती हैं और उसकी जनगणना नहीं करा रहे हैं। ये अब हमारी ओबीसी की जनता और एससी एसटी वाले लोग भी सब सहयोग कर रहे हैं और इनको किसी हालत में अब बर्दाश्त नहीं करेगी और जनगणना करा के ही हर हालत में रहेगी।
तो जातिगत जनगणना के लिए तो अब अब क्यों चाहते हैं कि अब जातिगत जनगणना हो? इससे पहले जो है आप लोग चुप्पी साधे बैठे थे।
नहीं, ऐसा नहीं है, हम लोग लगातार संघर्ष कर रहे हैं लगातार। पहले देखिए उन्नीस सौ तिरपन में काका कालेलकर बना, आज़ादी के बाद तुरंत काका कालेलकर आयोग बना, उसने अपनी उन्नीस सौ पचपन में रिपोर्ट दी कि इनके लिए सुविधाएं होनी चाहिए, लेकिन तथा उस पीरियड में कांग्रेस की सरकार थी, उसने आबादी बावन परसेंट काका कालेलकर ने भी दिखाई है कि आबादी इनकी बावन परसेंट है। और उससे पहले मैं ब्रिटिश पीरियड में उन्नीस सौ इकतीस तक जनगणना हुई है और लगातार अब पहले भी जनगणना होती थी, उसमें भी हमारी आबादी ओबीसी की, केवल ओबीसी की 52% दर्शाई गई, जो रिकॉर्ड है आज भी गवर्नमेंट के पास में। और उसके उन्नीस सौ इकतीस के बाद आज़ाद भारत में किसी भी प्रधानमंत्री ने, किसी भी सरकार ने, मोस्टली पहले कांग्रेस की सरकारें हुआ करती थी, और उन्होंने रद्दी की टोकरी में काका कालेलकर रिपोर्ट डाल दी। और उसके बाद जनता पार्टी की पहली बार नॉन गवर्नमेंट कांग्रेस आई, जनता पार्टी की मोरारजी देसाई की, और उस गवर्नमेंट में भी लागू करने के लिए हम लोगों ने आंदोलन चलाए और उसमें उन्होंने हमारे जो तत्कालीन प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने उसको रद्दी की टोकरी में डाल दिया, पहले इंदिरा जी ने डाला, फिर मोरारजी देसाई ने भी उसको रद्दी की टोकरी में डाल दिया और के काका कालेलकर आयोग की पिछड़े वर्ग की रिपोर्ट को इम्प्लीमेंट नहीं किया और उस उन्होंने एक नया कमीशन बना दिया, मंडल कमीशन। तो 78 में लास्ट में मंडल कमीशन बना और 79 में उसकी रिपोर्ट आई। उसके बाद दोबारा इंदिरा गांधी फिर आ गई, तो इंदिरा गांधी ने फिर इसको नहीं लागू किया और उसके बाद राजीव जी आए, उन्होंने भी लागू नहीं किया। और जब बीपी सिंह जी आए तो देश में जनजागरण हम लोग करते रहे, लगातार करते रहे, तभी तो जनता दल की सरकार आई। और जनता दल की सरकार में बीपी सिंह जी ने भी मजबूर होकर मतलब आंदोलन के कारण, क्योंकि मैनिफेस्टो में भी था जनता दल के में, और हम सब उस हम लोग उसमें लड़ते थे, स्टूडेंट भी थे। उसके बाद भी बड़ी संख्या में देश भर में जिले जिले वाइज आंदोलन चलाए। जो आप कह रहे हैं कि आप लोग अब तक चुप बैठे रहे, ये तो लगातार आज़ादी के बाद आंदोलन चल रहा है। लगा हम लोग साक्षी हैं, प्रमाण है इस बात के कि देश भर में तमाम लोगों ने, चंद्रजीत यादव ने, चौधरी ब्रह्म प्रकाश जी ने, आप में शरद यादव जी ने, रघुनाथ सिंह वर्मा जी ने, जयराम वर्मा जी ने, तमाम सारे हमारे पुराने लीडर थे, इन लोगों ने लगातार देश में अभियान चलाए हैं कि ओबीसी के जो कमीशन लागू होने चाहिए, जनगणना होनी चाहिए और आबादी के आधार पर इनको विकास के लिए बजट मिलना चाहिए और उससे बल्कि ज़्यादा और मिलना चाहिए जो पिछड़ा होता है और उसके लिए ज़्यादा ध्यान दिया जाता है, तो आबादी से भी अधिक उनको बजट मिलना चाहिए। ये बात स्पष्ट है कि हम लोग लगातार संघर्ष कर रहे हैं और आगे भी करेंगे और चुप नहीं बैठेंगे और लागू करा के रहेंगे। हमारी आबादी इतनी है, जनता जागेगी तो जनतंत्र में जनता बड़ी होती है और जनता जो चाहेगी वो करेगी, सरकार को करना ही पड़ेगा।
तो अभी आपने ओबीसी समाज की बात की, मगर ओबीसी समाज तो जो है सरकार का साथ दे रही है और सारे जो ओबीसी समाज है वो सरकार को वोट कर रही है भाजपा को, और लगातार उसकी रैलियों में जाती हुई दिखती है, और आप ओबीसी समाज को जगाने की बातें कर रहे हैं।
हाँ ठीक है, मैं सरकार तो सभी की होती है, सरकार ओबीसी के बनाते हैं। और ये ये हमारे पिछली गवर्नमेंट में भी जो हमारे राजनाथ सिंह जी जब गृह मंत्री थे,
मगर दस परसेंट के पीछे भागती हुई दिख रही है ओबीसी।
अभी आपका जो पहला प्रश्न था कि राजनाथ सिंह जी ने भी वादा किया था, मंत्रिमंडल में पास भी हुआ था, कैबिनेट में पास हुआ था कि ओबीसी की जनगणना कराई जाएगी, और ये वादा किया था और इसीलिए लोगों ने सहयोग भी किया था इनका। और हमारे प्रधानमंत्री जी मोदी जी ये पिछड़े वर्ग के बताए गए, लोगों ने सपोर्ट किया था, पिछड़े वर्ग के प्रचार किया गया पिछड़े वर्ग के हैं, और पिछड़े वर्ग का उन्होंने सर्टिफिकेट जो वहाँ में पूरा जो उनका गुजरात का था मामला, गुजरात में उनकी पिछड़े वर्ग की मैं अपनी जाति को दिखाया कि हम पिछड़े वर्ग के हैं, और उसके आधार पर लोगों ने पूरे इंडिया में पिछड़े वर्ग के वोट दिए, उनको प्रधानमंत्री बनाया। और उसके बाद इन्होंने हमारे उसी पीरियड के राजनाथ सिंह जी गृह मंत्री थे, उन्होंने कहा हम जनगणना कराएंगे ओबीसी की, लेकिन उन्होंने नहीं कराया। और इसके बाद फिर वादा किया कि अगली बार में जनगणना हो जाएगी, तो वोट तो इसीलिए वादा किया और मंत्रिमंडल में पास भी किया गया राजनाथ सिंह जी के ज़माने में। वो तो उसमें सरकार तो ओबीसी की बनाते ही हैं, ओबीसी का प्रधानमंत्री बनाए बताया गया कि हैं, इसलिए सरकार को सपोर्ट किया गया। लेकिन अब की बार अगर नहीं करते तो मजबूर होकर सोचना पड़ेगा कि लोग कहते हैं, वो कह के अपना वादा नहीं निभाते हैं, इसलिए जनता, ओबीसी की जनता आगे अपना निर्णय लेने के लिए खुद तैयार है कि हम आगे क्या करेंगे, सरकार बनाएंगे नहीं सरकार अपनी ओबीसी की सरकार अलग से तैयारी करेगी, दबाव बनेगी, हो सकता हो सकता सरकार अलग बनानी पड़े।
क्या निर्णय लेगी ओबीसी समाज? सरकार बनाएंगे।
जब नहीं मानेंगे तो जनता जो चाहेगी वो करेगी, जनता बहुमत में है, और एस सी एस टी के भी साथ अन्याय होता है तो वो तो अपना कुछ ना कुछ करेंगे ही करेंगे। जब मजबूर करेंगे तो कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा।
तो क्या कुछ रहेगा आपके प्रोग्राम में?
भाई एक तो ये हो गया कि हमारा ओबीसी की जनगणना कराने के लिए हम राष्ट्रीय स्तर पर हर प्रदेश में, हर ज़िले में और गांव-गांव घर-घर तक हम ओबीसी की जनगणना कराने के लिए पूरा प्रचार प्रसार करेंगे। जन जागरण अभियान चला रहे हैं देश भर में पूरा, और इसके लिए जनता को जगा रहे हैं।
ओबीसी को जगाएंगे, एससी एसटी का क्या होगा?
एस सी एस टी की तो जनगणना ऑलरेडी होती है, जो जनगणना का एक प्रपत्र है उसमें एस सी और एस टी की जनगणना का कॉलम है, उनकी होती है, लेकिन ओबीसी का जनगणना के लिए कोई इसमें कॉलम नहीं है, इसलिए ओबीसी को जगाना पड़ेगा। साथ तो हमारे एस सी एस टी वाले दे ही रहे हैं, वो भी साथ दे रहे हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। पूरे देश भर में मूवमेंट में साथ में वो हर कार्यक्रम में साथ रहते हैं, तो वो उनका तो कोई जनगणना का कोई कार्यक्रम है वो तो पहले ही से चल रहा है, और उनके लिए बजट भी अलॉट होता है उसी हिसाब से, उनका पार्लियामेंट में भी रिजर्वेशन है, और उनका
तो मिल कहाँ रहा है उनको भी? एससी एसटी ओबीसी भी भुगत रहा है।
हाँ, वो जो हमारा हिस्सा जो है अभी ये सर्विसेज यूपीएससी वगैरह में पीएससी में सिलेक्शन होता है तो उसमें उनकी जो सीटें हैं वो सबको बराबर मिल रही हैं इस समय, पहले नहीं मिलती थी। जो पुरानी बैकलॉग में हमारी पूरी उनकी भर्ती नहीं हुई है, और अब तो जब से मंडल कमीशन लागू हुआ है तब से पूरी भर्ती हो रही है, और जो रोस्टर सिस्टम में गड़बड़ की जाती है, लेकिन जो यूपीएससी से और पीएससी से जगह निकलती हैं उसमें ज़्यादा समस्या नहीं है, लेकिन चुपचाप चोर दरवाजे से जो रोस्टर सिस्टम को गड़बड़ करते हैं और जो सर्विसेज हैं और जहाँ से भर्तियाँ होती हैं उनमें गड़बड़ किया जाता है। इसलिए
चोर दरवाजा अभी आपने नाम दिया है,
जो चोर दरवाज़ा का मतलब बैक लॉक, बैक डोर से, इधर उधर से कहीं से चुपचाप
मतलब घपलेबाजी होती है।
घपलेबाजी कर लेते कि ये डिजर्विंग कैंडिडेट मतलब जो योग्य हैं और योग्य candidate OBC SC ST के नहीं मिले तो चोरी से वो भर लेते हैं। ये उन्होंने रोस्टर सिस्टम में गड़बड़ कर रखा है, उसी को भी हम लोग ठीक कराने के लिए पूरे देश में आंदोलन चला रहे हैं, तमाम सेमिनार कर रहे हैं, जन जागरण अभियान चला रहे हैं, वो भी जनता जाग रही है और जनता जागेगी, अपना अधिकार लेके रहेगी और निश्चित रूप से हम सफल होंगे, इसमें कहीं कोई दोहराई नहीं।
तो क्या क्या कुछ रहेगा आपके प्रोग्राम में, टॉपिक्स क्या रहेंगे, क्या चीज़?
टॉपिक दो, दो एक तो हमारी जनगणना का हो गया, ओबीसी की जनगणना करानी है, इसके लिए हम अवेयरनेस ला रहे हैं और इसीलिए अभियान चला रहे हैं। सरकार को भी इस कार्यक्रम के द्वारा जगा रहे हैं कि ओबीसी की जनगणना करिए, अन्यथा हम लोग आगे आपकी सरकार बने कि न बने इस पर सोचने को मजबूर होंगे। बनाई जाए कि नहीं बनाई जाए, ओबीसी की जनता के बिना कोई सरकार नहीं चला सकता देश के अंदर, इसकी आधी से अधिक आबादी है और इसी ने बनाई है दोनों सरकारें और ये बिगाड़ भी सकती है और नई सरकार भी बना सकती है। इसलिए जो वादा पूरा नहीं करेगा तो निश्चित रूप से इनको अपना उसका खामियाजा उठाना पड़ेगा। और दूसरा टॉपिक है जो हमारा, इसमें जब पहले से बैलेट पेपर पर चुनाव होते आए हैं तो हम कह रहे हैं बैलेट पेपर के माध्यम से चुनाव करिए, जो आज़ादी के बाद लगातार होते आ रहे हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं। पब्लिक की जो शंका है कि
आप बैलेट पेपर चाहते हैं, क्यों ईवीएम में क्या दिक्कत है?
भाई ईवीएम में हमको दिक्कत नहीं, पूरे देश में लोग तमाम क्वेश्चन क्वेश्चन खड़े करते हैं, प्रश्न खड़े करते हैं कि ईवीएम घोटाला होता है, इसमें गड़बड़ियाँ होती हैं। तो ये लोग जो भाई जब गड़बड़ियाँ आप नहीं कर रहे हैं और आपको आपका पब्लिक पूरा साथ दे रही है और आपको बहुत मेजॉरिटी है, बहुमत है आपके साथ में, तो आपको शंकाएं समाप्त करने के लिए बैलेट पेपर पर करा दीजिए। इसमें कौन सी दिक्कत आ रही है? इसमें आपको भी कोई क्वेश्चन नहीं कर पाएगा कोई आपकी मतलब इसमें जो शंकाएँ हैं कि कहीं आप गड़बड़ कर रहे हो तो पब्लिक के सामने आ जाएगी, तो आपको इसमें परेशानी कुछ नहीं, आपको तो और खुशी होनी चाहिए। बैलेट पेपर पर कराने में देखिए हमने बैलेट पेपर पर करा के दिखा दिया, तो ये स्पष्ट हो जाएगा कि देखिए कि ये बैलेट पेपर भी करा दिया। जब पब्लिक आपके साथ है तो आपको दिक्कत क्या, दिक्कत होनी नहीं चाहिए कोई। तो ये तो बोलो साधारण सी बात है। जब पब्लिक आपके साथ है मेजोरिटी में, तो आप बैलेट पेपर कराने में क्या दिक्कत आ रही है? भाई पाँच साल में चुनाव होता है, पाँच साल में चुनाव होने में कितने दिन हो गए, मतलब सत्रह सौ अठारह सौ दिन होते हैं, और उसमें अगर एक दिन ज़्यादा भी लगता है बैलेट पेपर में काउंटिंग में एक दिन ज़्यादा भी लगता है तो कौन सी बड़ी बात है। तो जहाँ सत्रह सौ अठारह सौ दिन के लिए चुनाव होता है पाँच साल के लिए लोकसभा विधानसभा किसी प्रतिनिधि का, तो उसमें एक दिन और ज़्यादा लग जाए तो कोई दिक्कत नहीं, लोगों की शंकाएं तो समाप्त हो जाएंगी। सबसे बड़ी चीज़ है विश्वसनीयता, लोगों के अंदर देश के नागरिकों के में प्रजातंत्र के प्रति विश्वसनीयता रहे, सबसे बड़ी ये स्थिति आती है जिससे सारे लोगों के क्वेश्चन हैं, जो शंकाएं हैं वो समाप्त हो जाएंगी। इसलिए बैलेट पेपर पर कराने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए और ये कराएंगे भी और कराना चाहिए, और नहीं तो फिर ये पब्लिक नाराज़ होगी और संतुष्ट नहीं होगी और कुछ भी कर सकती है।
तो मतलब आप चाहते हैं बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए।
हाँ जी हाँ, हम हम ही नहीं चाहते हैं, अधिकांश लोग चाहते हैं देश के। भाई जो लोग सारी पार्टियां चाहती हैं, सारी पार्टियों ने आंदोलन चलाए हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी गए हैं, तो इन सभी की समस्या है। देश में जो सेवेंटी एट्टी परसेंट लोग हैं जो अब विपक्ष में हैं, और उन्होंने सबने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और सुप्रीम कोर्ट में भी अपनी बात रखी कि भाई बैलेट पेपर होना चाहिए, और जो इलेक्शन कमीशन की तमाम शिकायतें, तमाम समस्याएं हैं वो सामने देश भर में आती हैं, तो स्वतः ही ईवीएम की तमाम समस्याएं जो दिखाई देती हैं, तो तमाम लोगों को शंकाएं हैं वो अपने आप स्वतः समाप्त हो जाएंगी, इसलिए कोई दिक्कत नहीं।
इस प्रोग्राम के लिए क्या PAGAAM देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
भाई इसमें हम लोग पार्लियामेंट में पार्लियामेंट सेशन चल रहा है, चलेगा उसी पीरियड में जब हमारा कार्यक्रम बीस इक्कीस में होगा, तो उसमें पार्लियामेंट में भारत सरकार को हम लोग, हाँ बीस इक्कीस जुलाई को पार्लियामेंट सेशन चलेंगे।
इसी बीस इक्कीस जुलाई को है। टाइमिंग इसका क्या रहेगा?
टाइमिंग तो दो बजे से दोनों दिन चलेगा। तो उसमें हम लोग सरकार को, भारत सरकार को, पार्लियामेंट को, पार्लियामेंट मेंबर्स को और सभी को, बुद्धिजीवियों को, पत्रकारों को, जो भी हमारे जर्नलिस्ट हैं या जो भी मीडिया वाले लोग हैं, उनको सबको बताना चाहते हैं कि भाई ये देश में हमारी आधी से अधिक आबादी है और इनकी जनगणना भी होनी चाहिए और इनके और जो देश की समस्याएं हैं हमारी,
कौन कौन लोग जुटेंगे इसमें?
इसमें पूरे प्रतिनिधि लोग हैं जो समाज से भी हैं, पत्रकार भी हैं, प्रोफेसर भी हैं और जो अपने तमाम सारे संगठनों के माध्यम से जनजागरण कर रहे हैं, उनके प्रतिनिधि लोग भी इसमें अपनी बात रखेंगे। तो कई प्रदेशों के लोग अपने जनप्रतिनिधि आएंगे, वो अपने अपने जिम्मेवारी लेके भी यहाँ जाएंगे और बताएंगे भी कि हम लोग वहाँ से जो स्थानीय लोग हैं, हर प्रदेश के और ज़िले स्तर के लोग जो आ रहे हैं, तो वो अपनी वहाँ की रिपोर्ट बताएंगे कि जनता ये चाहती है कि जनगणना होनी चाहिए ओबीसी की। दूसरी चीज़ है मत हमारा जो बैलेट पेपर पर चुनाव होना चाहिए, वहाँ से सूचना लेके आ रहे हैं, उन, उन वो फील्ड में काम कर रहे हैं और इसको हम पार्लियामेंट में के लोगों को बताएंगे कि भाई ये देश की जनता ये चाहती है कि मत जनगणना भी होनी चाहिए ओबीसी की और मत जो आपका जो पड़ता है वो बैलेट पेपर पे मतदान होना चाहिए। इसलिए दोनों चीज़ें वो वहाँ से रिपोर्ट ला रहे हैं और यहाँ से हम लोग पार्लियामेंट को बताएंगे और उसके बाद पार्लियामेंट में जब लोग बैठे हुए, सरकार में बैठे हुए लोग नहीं मानेंगे, फिर अपने लोग जिला स्तर से लेके गांव-गांव, घर-घर तक प्रचार में जनजागरण तेजी से कर, तेजी कर देंगे। नहीं मानेंगे तो करना ही करना है। और जनता बड़ी है, सरकार बड़ी नहीं है, इसलिए जनता जो चाहेगी वो होगा। और वो पूरे देश को मालूम है कि क्या स्थिति है देश में, समस्याएं हैं, वो समस्याएं क्यों हैं, कारण क्या है, उसका निवारण है, वो सब लोग बुद्धिजीवी लोग हैं, उसको आगे कारण और निवारण पे हम देश की समस्याओं का हल जनता के द्वारा ही जनता को जागरूक करके निकालेंगे। और सरकार को मजबूर होना पड़ेगा, हर सरकार को मजबूर होना पड़ेगा कि देश और समाज की समस्याओं को वो सुलझाएं और नहीं तो सरकारें चली जाएंगी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ थे महेश जी, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से ये प्रोग्राम रहेगा और कब कब रहेगा। 20-21 जुलाई तक ये दो दिन, दो दिवसीय प्रोग्राम है, इसमें ज़रूर शिरकत करें, क्योंकि इसमें WE THE PEOPLE और PAGAAM जैसी टीम और OBC front of India जैसे लोग, सारे संगठन यहाँ पे मौजूद रहेंगे और ये सभी लोग जो है मिलकर इस प्रोग्राम को कर रहे हैं। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत करें, क्योंकि बहुसंख्यकों की जो हकमारी हो रही है उसी की आवाज़ इसमें उठाई जाएगी। जिस तरीके से जातिगत जनगणना को एक मुद्दा ना बना करके छुपा दिया गया है, तो वो जातिगत जनगणना बहुत ज़रूरी है। तो उसी मुद्दे को लेकर के यहाँ पर जो है प्रोग्राम दो दिवसीय होगा, उसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँचें और ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचकर उसको आप बहु मूल्य बनाएं और पहुँचें वहाँ पर। बहुत बहुत शुक्रिया।